हुआ है।
इनका पिताजी भी नहीं कोई काम कर पाया तो ये क्या कोई काम काम कर पाए पाएँगे?
अच्छा पिता ने भी कोई काम नहीं किया।
कोई भी काम नहीं कर पाए।
अच्छा पिता से ज्यादा बेटी पर भरोसा है, बिंदु यादव पर ज्यादा भरोसा है,
जी जी जी। हाँ जी जी जी।
उनमें दम है, काम के बदौलत तो रोक सकते हैं।
दम है।
कोई भी छोटा मोटा विधा विधायक वाले कोई भी आएँगे AshokYadav को उठा कर फेंक देंगे।
हम्म हम्म नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, Lok Sabha Chunav 2024 अब बेहद करीब है और ऐसे में बीजेपी तमाम कोशिशें कर रही है कि वो हैट्रिक लगा ले। आपको मालूम है कि इस वक्त Live Cities की टीम मधुबनी में मौजूद है और मधुबनी में बीजेपी का कब्जा है। आपको मालूम है कि यहाँ से मौजूदा सांसद हैं AshokYadav, लेकिन देखिए चर्चाएं बहुत हो रही हैं। चर्चाएं तो ये भी हो रही हैं कि यहाँ से मैदान में AshokYadav को टक्कर देने के लिए कूद सकते हैं Gulab Yadav या फिर उनकी बेटी बिंदु यादव। तो ऐसे में जब हम यहाँ पर पहुंचे हैं तो आइए यहाँ की जनता से जानते हैं कि अगर Gulab Yadav या उनकी बेटी बिंदु Gulab Yadav को यहाँ से टिकट मिलती है तो क्या वो AshokYadav को हरा पाएंगे, क्या इनमें दम है? आइए यहाँ की जनता से जानते हैं। जी, नाम क्या है?
मेरा नाम मोहन झा है।
मोहन जी। मोहन जी, ये बताइए कि 2024 Lok Sabha Chunav बेहद नजदीक है, क्या लगता है इस बार AshokYadav को कोई टक्कर दे पाएगा?
यहाँ तो अभी तक कोई दे नहीं पाएगा। AshokYadav का कोई अपना राजनीति है नहीं, पिता के रा, राजनीति पर राजनीति कर रहे हैं।
अच्छा, पिता की राजनीति पर राजनीति कर रहे हैं, कोई काम नहीं किए हैं।
हाँ हाँ। अभी तक कोई भी विधान लोकसभा में अभी तक कोई भी काम नहीं कर पाए हैं।
हाँ, पांच सालों में कोई काम नहीं हुआ है।
इनका पिताजी भी नहीं कोई काम कर पाया तो ये क्या कोई काम काम कर पाए पाएँगे?
अच्छा, पिता ने भी कोई काम नहीं किया।
कोई भी काम नहीं कर पाया।
अच्छा, ये बताइए कि चर्चाएं ये है कि हो सकता है कि Gulab Yadav या उनकी बेटी बिंदु Gulab Yadav को टिकट मिल जाए। अगर टिकट मिलती है तो हरा पाएंगे AshokYadav को?
AshokYadav को तो वो बिंदु Gulab Yadav हो या Gulab Yadav हो या कोई भी छोटा मोटा विधा विधायक वाले कोई भी आएंगे AshokYadav को उठा कर फेंक देंगे।
हम्म हम्म हम्म
वो तो बहुत बहुत भारी व्यक्ति हैं। और जिला परिषद में बिंदु Gulab Yadav अभी अध्यक्ष हैं मेरा मधुबनी जिला का।
हम्म हम्म Gulab Yadav भी पूर्व विधायक रह चुके हैं,
और हाँ वो रह चुके हैं। और ये तो उनको जड़ मूल सहित उखाड़ के AshokYadav को फेंक देंगे पूरा पूरी
उखाड़ के फेंक देंगे, मतलब जनता पूरा नाराज है।
जनता की जनता में, में आक्रोशित है। सो अभी तक पाँच पंद्रह साल से
हम्म कोई काम नहीं हुआ है।
उनके पिता और ये कोई भी काम किए ही नहीं है।
हम्म अच्छा अनिल जी, ये बताइए कि सुनने में आ रहा है, चर्चा खूब हो रही है कि यहाँ से Gulab Yadav या फिर उनकी बेटी बिंदु यादव को टिकट मिल सकता है, तो क्या लगता है अगर इनमें से किसी को भी टिकट मिलता है तो AshokYadav को हरा पाएंगे? ये हरा पाएंगे?
यस हरा पाएंगे। हाँ हाँ।
दम है?
हाँ हाँ एकदम।
अच्छा, क्यों ऐसा लग रहा है कि हरा पाएंगे?
जैसे कि अभी हम देख रहे हैं जिला परिषद अध्यक्ष है बिंदु Gulab हाँ बिंदु Gulab Yadav तो काम अच्छा कर रहा है।
हाँ हाँ, बिंदु यादव, हाँ, काम अच्छा कर रही हैं।
जी जी जी।
अच्छा, मतलब पिता से ज्यादा बेटी पर भरोसा है, बिंदु यादव पर ज्यादा भरोसा है।
जी जी जी। हाँ जी जी जी।
राजेंद्र ठाकुर।
अच्छा, ये बताइए कि 2024 चुनाव तो बहुत करीब है अब।
हम्म हम्म हम्म
देखिए, सुनने में तो आ रहा है कि AshokYadav के सामने Gulab Yadav या फिर उनकी बेटी बिंदु Gulab Yadav खड़ी हो सकती हैं।
हम्म हम्म
क्या लगता है अगर इनमें से कोई भी खड़ा होता है तो AshokYadav को हरा पाएगा?
हम्म। हाँ, अवश्य हरा पाएगा, वो जानकारी आज नेता है, बहुत अच्छा नेता है।
बहुत अच्छा नेता है, आप
हाँ, बहुत अच्छा नेता है, वो जरूर हराएगा।
लगता है पूरा भरोसा है AshokYadav को हरा देगा।
एकदम पूरा विश्वास है, पूरा विश्वास, एक बार नहीं हजार बार कह रहे हैं।
क्या नाम हुआ?
मेरा नाम हुआ राम कुमार मुखिया।
अच्छा राम जी, बताइए कि AshokYadav यहाँ से सांसद है, चिनते हैं कि नहीं?
हाँ, पहचानते हैं।
पहचानते? देखिए, चर्चा हो रही है कि Gulab Yadav या फिर उनकी बेटी बिंदु Gulab Yadav भी यहाँ से मैदान में कूद सकती हैं। क्या लगता है, दम है Gulab Yadav में या उनकी बेटी बिंदु यादव में?
कूद सकते हैं, दम तो है,
तो हरा पाएंगे कि नहीं हरा पाएंगे AshokYadav को?
हरा पाएंगे।
हरा पाएंगे, पूरा भरोसा है?
हाँ, पूरा भरोसा है,
काहे लग रहा है कि हरा पाएंगे? कैसे कह रहे हैं कि दम है?
दम है ना, अच्छे आदमी है, काम करते हैं।
कैसे? हाँ, काम करते हैं। अच्छा, लगता है कि हरा देंगे।
लग जी।
क्या नाम हुआ?
अशोक झा।
अच्छा, अशोक झा। देखिए, यहाँ पर चर्चा हो रही है कि AshokYadav के सामने Gulab Yadav या उनकी बेटी बिंदु यादव खड़ी हो सकती हैं। क्या लगता है अगर खड़ी होते हैं, किसी को भी टिकट मिलती है तो AshokYadav को हरा सकता है कोई?
नहीं, कोई नहीं हरा सकता।
कोई नहीं हरा सकता है AshokYadav को। काहे?
हम जानते हैं ना,
कैसे जानते हैं? काम किए हैं क्या AshokYadav?
काम किए हैं ना, बहुत काम, जैसे कि बहुत काम किए हैं यहाँ पर आकर।
क्या काम किए? जैसे तो AshokYadav को यहाँ कोई हरा पाएगा?
टक्कर तो होगा ही, हरा पाए।
किसमें कोई है नाम जेहन में? देखिए, चर्चा हो रही है कि Gulab Yadav या उनकी बेटी बिंदु Gulab Yadav को टिकट मिल सकती है।
हम तो हाँ तो टक्कर तो होगा ही फिर।
टक्कर होगा, लग रहा है टक्कर होगा, दम लग रहा है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
कोई काम किए हैं Gulab Yadav या बेटी जो है बिंदु Gulab Yadav?
अभी तो अभी तो नहीं, अब सुन रहे हैं जो करने वाले हैं, अभी तो किए नहीं हैं।
अच्छा, अभी सुन रहे हैं, अभी किए नहीं है, लेकिन ये पता है कि टक्कर तो होगी।
नहीं यहाँ वो टक्कर तो होगा।
अच्छा विवेक, ये बताओ कि मालूम है तुम्हारे सांसद कौन है?
बिंदु Gulab Yadav.
क्या बात कर रहे हो, बिंदु Gulab Yadav सांसद कब बन गई?
सांसद नहीं बने मैम।
हाँ, तो सांसद है AshokYadav.
हाँ, वही अशोक यादव हैं।
हाँ, क्या लगता है AshokYadav को कोई टक्कर दे पाएगा कि नहीं यहाँ से?
हाँ, दे पाएगा बिंदु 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 यादव दे सकता है।
कौन दे पाएगा? दे सकती है बिंदु Gulab Yadav?
हाँ, दे सकता है।
तुम तो उनको पहले ही सांसद बना दिए।
बना दिया हूँ मैम।
अच्छा, पहले ही बना दिए सांसद, जीत जाएंगी?
पहले ही बना दो, जीत जीत जाएगा मैम।
लगता है कि काम करेंगी?
लगता है वो बहुत काम करेंगे, मेहनत से अपने कर।
काहे ऐसा लगता है? अब तक कोई काम किया है उन्होंने?
हाँ किया है ना।
क्या काम किया है?
अपने देश को विकास किया है ऐसे दे देश को नहीं हमारे बिहार को जितने भी युवा
देश को विकास उद्देश्य? हाँ। अच्छा बिहार को विकास किया है कि Madhubani?
वही Madhubani बिहार वही हुआ मैं।
अच्छा वही हुआ।
हाँ।
अच्छा प्रकाश जी देखिए Lok Sabha Chunav आ रहा है तो ऐसे में अब सवाल खड़ा होता है कि BJP को यहाँ से कौन रोक पाएगा? क्या लगता है? देखिए चर्चा जहां तक हो रही है, एक नाम है Gulab Yadav का, एक नाम उनकी बेटी का आ रहा है बिंदु यादव का, तो दम है?
दम तो है दम है।
दम है। किसमें ज्यादा दम है, पिता में ज्यादा दम है या बेटी में?
लेकिन अभी लेकिन अभी वर्तमान में उनकी मम्मी भी अपने कार्यकाल में एमएलसी है वर्तमान में और वो खुद अभी जिला परिषद अध्यक्षा पद पे है तो उनमें दम है काम के बदौलत तो रोक सकते हैं।
हाँ बिल्कुल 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 दम है, रोक सकते हैं।
जी जैसे एमएलसी में आए हैं वो तो निर्दलीय आए हैं ऐसा नहीं है किसी के सपोर्ट से आए हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
तो किस वजह से आए थे? किस वजह से एमएलसी बने हैं?
अच्छा हम्म काम के वजह से बिल्कुल।
कुछ काम अच्छा किए होंगे बस।
तो लगता है कि दम है, रोक सकती हैं।
BJP भी अच्छा वर्क कर रहा है ऐसा नहीं है। उसके कॉन्टेस्ट में जो आएँगे उनको उससे अच्छा वर्क करना होगा।
हाँ अच्छा वर्क करना होगा, आप लोग सब देख रहे हैं।
जी। जी सब।
अच्छा मुकेश जी ये बताइए कि 2024 Lok Sabha Chunav बेहद करीब है, क्या लगता है AshokYadav को कौन टक्कर दे सकता है? कोई नाम है ज़हन में?
यहाँ पर तो बिंदु Gulab Yadav हैं।
बिंदु Gulab Yadav है। सुनने में आ रहा है, देखिए चर्चाएं बहुत हैं कि टिकट जो है Gulab Yadav को भी मिल सकती है या हो सकता है कि उनकी बेटी बिंदु Gulab Yadav को मिले।
बिंदु Gulab Yadav के मिल सकते हैं।
मिल सकता है। आप लोग का पूरा सपोर्ट रहेगा उनको?
फुल्ली सपोर्ट रहेगा।
क्यों लगता है कि काम करेंगी?
बहुत काम कर रही है अभी भी काम कर रही है।
क्या काम कर रही है जैसे?
मेरे क्षेत्र में अभी यहाँ पे मार्केट कम्प्लेक्स बन, बनवा रही है मार्केट कम्प्लेक्स।
हम्म अच्छा, तो लगता है कि अगर टिकट मिले उनको तो हरा देंगे AshokYadav को।
हाँ हरा देंगे।
तो देखा आपने कि यहाँ के लोगों ने क्या कुछ कहा है। देखिए AshokYadav को लेकर लोगों में गुस्सा है, लोगों में आक्रोश है और साफ कह रहे हैं कि उन्होंने हमारे लिए कोई काम नहीं किया है। लेकिन देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी मिले हमें जिन्होंने साफ कहा है कि अगर इस बार बिंदु Gulab Yadav या Gulab Yadav को टिकट मिलती है तो हमें पूरा भरोसा है कि ये हमारे लिए ज़रूर काम करेंगे। अब देखना होगा कि आखिर 2024 में क्या कुछ होता है। लेकिन इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. शुक्रिया।